हाई फ्रेंद्स वेल्कम बाक तो माई चानल मेरे चैनल को सब्सक्राइब केजिए और नोटिफिकेशन बेल को अउन कर देजिए आज हम बनाएंगे एक नॉन्विज रेसिपी वो है मातन धी रोस्ट करी तो चलिए क्या-क्या इंगिरिंस की जरुवरत है वो पहले चेक कर लेते हैं अब बनाएं के लिए मुझे ये सारे जीजु की सरवत है सबसे पहले चाहिए मातन मैंने मातन को मीडिये इंगिरिस में कट किया है और अच्छे सिंव भोके साफ कर दे रख दिया है और मजिि जाहिए करीए खहले सनत कर्लीक का क्लोब्स मैंने यहाँ पर ट्यू गलिए लिए और करीपता मैंने ट्राइ करीपता यूश किया है आप च्छाह्जी तो प्रेश करीपता ही लिए जो आपके पास आज़ा दिप हो वह याँश कर सकते है तेस की हिसाब से दो ब्रेट चिली लिया है कुछ खड़े कर मसाले लिया है सिनिमन स्टीक्स, कड़िमम, क्लोप्स, स्टार अनिस अद पूरा समयने नट मिक को यूज के लिया है और कलेंटे लिये मैं यूज के रूँगी ब्रेट चिली पाउडर जो इस रेसीपे में को वहाँ quindi अच्छेल कलें लागा और मुझे चाहिए जरमिनफ पाउडर हॉल कोलियाडिट सीच वान स्पून हारप स्पून मैंने लिया है ब्लाक पेपर हॉल और यहां पे लिया है सॉफ वान स्पून और क्युम इन सीच लिया है ये सारे मसालयों को मैं मूटके प्राउडर गणा नूगे और मुझे चाहिए यहां पर योगर्ट मैंने यहां बहुक प्राउगर्ट कर यूज किया है युज थाट एशी है रख वर प्राउड़ और यूज पर यूज करें कि जिंजर पेस्ट वाण स्कुर्ण टेस्टु सॉल और यह रेसिपी बनाने के लिए मैं किया यूज़ करूंगे और आप पूरा रेसिपी घीमी भी बना सकते मैं अगर मैं थोड़ा सा ओकनट ओल पी यूज़ करूंगे जो आपको पसंद हो आप प्सकर सकते लिए रेसिपी कर लेती ऐसे पहले में प्रिशर कुकर ले लिया है और प्रिशर कुकर डाल दिया है मैंने 1 Can खी आद थोड़ा सहा मेने कोकुनाट ओईल नाल देखिया है है ओने ऐसे ठैसने इटाप मैं Whenever भुन देखिदेआ फिर हम उसके आंदर डाल देंगे मैं सपूं की अम और contrad Men फिर हम अच्छी तरह से पूल लेंगे इस जिंजर पेस्ट को, जब तक इस मसाले से ओयल छोड़ने लावेगे, तब तक हम इस जिंजर को अच्छी तरह से पूल लेंगे इसे कच्छ स्पिर चला जाए, फिर हम इसके अंदर मटन दाएंगे तरह से देखिए कितनी अच्छी तरह से ओयल छोने लगा है, अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डाल देगे हमों मटन पीसेज, जो मैंने पहले से पहले अच्छी तरह से साफ करके रखाए, गैस करते हैं अब हम मीटियम रखेंगे, और एक इप करके सारे मटन पीसेज को इस हम इसके अंदर डाल देगे थोड़ा सा चर्मरी पाउडर और थोड़ा सा सॉट, फिर सारे चीजों को हम मटन के साथ मिक्स कर लेंगे, और मटन को इस जिंजर पेस्ट पे थोड़ी दिर के लिए हम फ्राइ कर लेंगे, एर फाइफ तो सेवन मिनिट्स के लिए हम इस मटन क थोड़ा सा फ्राइ करनेंगे, देखिए धीरे धीरे चीजर से फ्राइ हो चुका है, अभी हम इसके अंदर डालने के वान कप हॉट वाटर, हॉट वाटर डालने के लिए पाद हम इस स्पेशल कुकर कर धेस्टे लागा देगे, और मीडियम प्लेंपे हम दो सीठे लगा द अपने आप जब तक ये प्रेशर कुपर का प्रेशर पूरण निकाल नहीं जाता है, तब तक हम इस प्रेशर कुपर का ऐसे ही छोड़ देगे, वीडियम पर दो सीठे लागा ही, तब तक ये मॉटन बहुत ही अच्छी तरह से बॉल होचाए है, जब तक ये मॉटन बॉल ह पर तक हम मीनिस सरुसेट पूर का मसाला बना दे जदे जए है, अच्छी है मसाला बनाएं, आयरें कातावा, आयरें कातावा को मैं अच्छी तरह से अच्छी तरह से तुल को लिया है और देगे लॉल घडिट चल, मैंने यहापे दो दो तो यूज के यूज के लिए अब क्लोप्स, स्टार अनीज और थोड़ अनवे अभी हम डाल लें वान स्पूर्ट कुमिन सीट्स को, थाप स्पूर्ट, सॉफ, वान स्पूर्ट ब्लैक पिपर, ओल प्लैक पिपर मैंने यूज किया है, कोडियंदे सीज ही उसके आए, वान स्पूर्ट, फिर साधे चीजों को मैं अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे, पिरेजी अगर के इस मसालों में कलर चैन्प हो जाएगा, पुपाद अच्छा एक खुल्पू आएगा, तब तक हम इसको रोस्ट करेंगे, इसके अंदर ओयल अच्छी तरह से हम इसको फ्राइ कर लेंगे, और धीर जीने करके दिखिए मसालों को कलर भी चैन्प हो जाएगा, यह मसाला अच्छी तरह से रोस्ट करने के बाद इस मसालों को थोड़ी देर के लिए हम ठंदा कर लेंगे, फिर हम इसको पीस लेंगे अनियल पेस्ट के आए, उसे मिक्सी जार में मैंने डाल दिया इस सारे रोस्टिट मसाला, और इस मसालों के अंदर अधी हम डाल देंगे दो कार्लिक, क्लोप्स, तो मैंने लिया था, और थोड़ा सा रेच्छी पाउडर, फिर हम सारे चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर पाणी डाल के एक फील पेस्ट बना जूंगी और ग्रेवी में हम पीली मसालों करूंगे और अच्छी तरह से हम पेस्ट लेते हैं, उसे लिए हम पेस्ट देंगे, ते एक होटी अच्छा एक मसाला बनके रेडी हो गया है, उसे लिए करी बना दे, मैंने वही तावा ले ल और उसके अंदर मैं डालनेगी वान स्पून को कोकोनट ओल, एड वान स्पून की, ये खी अंद को कोकोनट ओल थोड़ा से गडब हो जाए, फिर हम उसके अंदर डालनेगे अनियन पेस्ट को, मैंने यहां पी एक पिक से इसका अनियन लिया है, जो रेड अनियन है, और रेड अनियन पेस्ट करने के बाद को बहुत अच्छा आता है, अभी उस अनियन को हम इस ओल के अंदर डाल देंगे, और अच्छी तरसे उस अनियन को फ्राइटर लेंगे, जब तक अनियन का कलर अनियो जा तो रे जया तरक के अनियन को अच्छी तरसे और स्पाइटर अच्छी तक अनियन देखिए अनियन के कलर चेंज होने लगा देगे अनियन देखिए कलर भी चेंज हो चुका है अची तरह से पक चुका है अभी हम इसके अंदर डाल देंगे वह मसाला जो मैंने मिक्सी में पेस्ट करके रखा था और अनियन के साथ वह मसाला बहुत ही अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें अभी हम डाल देंगे वान कप यूगर्ट को मैंने पहले से फेट के रखा था और थोड़ा सा फेट के हम इसके अंदर डाल देंगे और सारे चीजों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे मैंने यूगर्ट डाला है इससे थोड़ा सा पानी भी होएगा और ओयल जब तक से परेट नहीं हो जाता है तब तक हम इसको अच्छी तरह से भूट कर लेंगे मुझे इस मसालो को अच्छी तरह से भूटना है और जब तक इससे बहुत अच्छा खुश्पू नहीं आ जाता है मुझे इस मसालो को बहुत ही अच्छी तरह से भूटना है एरूं 10 मिंट्रिस के लिए मुझे इस मसालो को भूटना है यह मसालों से कितनी अच्छी तरह से ओयल छोड़ने लगा है यह मसाला अल्मोस्ट रेडी हो चुगा है अभी हम इस मसालों के अंदर डाल देंके वो मतन जो मैंने पहले से बॉल करके रखा था इसी टाइम पे हम टेस्ट को सॉल्ट की एड़ कर लेंगे क्योंकि मैंने मतन को बॉल करने के टाइम भी मैंने थोड़ा सा सॉल्ट का यूज किया है वह हम balance कर लेंगे इसे ताओ अभी हम दावी के फुरसट करीमिस जो मैंने dry करीमिस से लिया था, आपके करीमिस को हम घाँएगे, सारे चीजों को हम mix कर लेंगे और boil किया हूँआ मतन अभी हम इस ख्रेवी में add कर लेंगे अब यह बहुत ही अच्छा है तुछ को आड़ा है इस क्रेवी से सारे मटन पीसिस को हम डाल देंगे इसके अंदर और कुकर में जितना पानी है वो भी हम एड़ कर लेंगे फिर मटन के साथ इस मस्ट ग्रेवी को कहती अची तरह से हम बॉइंटर देंगे और थोड़ी देर के लिए हम इसको एक साथ बॉइल करेंगे पैन का ठकन लगा देंगे 10 मिनिट के लिए हम पैन का ठकन लगाएंगे और पीच-पीच में हम इसको हिलाते जाएंगे, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा 10 मिनिट के लिए हम इसको बॉयल करते हैं और ये रेसिपी एक्दम रायाव है जाएगा तो चलिए अभी हम वेट करते हैं दस मिनिट के लिए और बीजबी के इसको हिलाते जाएंगे दस मिनिट के पाद मेरा यह रेसिपी एक दम रेस है आप इसको रोटी के साथ, नान के साथ, चावल के साथ, फ्राइट राइस के साथ भी सर्फ कर सकते हैं इस बहुत ही टेस्टी गनाने, तो चलिए हम जल्बी से इसमें सोर्फ करते हैं आप इसको रेसिपी अच्छे लगा, तो एक लाइक कीजिए, फ्रेंज एंड फैमिल के साथ, शेयर भी कीजिए और पूरी ऐसे इन्ट्रेस्टी गना चाहते हैं, तो मेरी चानल को सब्सक्राइब कीजिए, उसका फिक्चर आप मेरी साथ शेयर कीजिए, इंस्ट्रागाम का लिंग प्रेस्किप्शन बॉप्स में हैं लगा तो एक लाइक कर दीजिए, मेरी चैनल में ऐसे बहुत सब्सक्राइब कीजिए, और नोटिफिकेशन बिल को आउन कर दीजिए, और इस नोटिफिकेशन बिल और सब्सक्राइब बलकुल फ्री है, यह रेसिपी आप घर में बनाते हैं, तो टेस्ट करने के बार मुझ प्लिक सकते हैं, आप एंजोई किजिए इस रेसिपी को, मैं अचली इसको राइस के साथ एंजोई करने के लिए, तो मैं मिलें की और एक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, बाइ-बाइ, फी यू, अद एक्स वीडियो, बाइ! तो